Hello Friend, Welcome to Blessing Commerce Tutorial, आज की Tutorial में हम Solve करने जा रहे हैं 21, 22, 23 and 24 Sum of NPO और हमने ये Sum लिये हैं T.S. गरेवाल बुक में से, दल, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं देखिए हमने 21 से लेके 24 Sum स्लेक्ट करे हैं, लेकिन हमेशा हमें क्या चलना चाहिए ये Easy to Difficult लेवल की Policy जो है, वो हमारा Tutorial जो है, वो Follow करता है तो डेक हम Step by Step अपने Points को Clear करते जाएं Done, तो जो ये 21 से लेके 23 आपके Question है, इन में कुछ Tricky क्या है, Points है तो हम आज का वीडियो अपना जो Start करेंगे, वो Start करेंगे Easy Question से and Easy one is 24th Question और इसमें भी आपको बहुत कुछ समझने को मिलेगा चलिए अब जो हम वीडियो शुरू करने जा रहे हैं, वो करने जा रहे हैं 24 सम से Done, तो 24 सम है हमारे पास ये रहा, जिसमें हमारे पास 5 Cases जो हैं, वो दिये गए हैं One by one हम सारे Cases जो हैं वो discuss करेंगे, तो पहले बोला जा रहा है, calculate the amount of subscription which will be treated as income for the year ended 31st March 2021, ठीक है, तो यहाँ पे जो year बहुत ही importance रखता है कि 31st March हमें क्या दे रखा है 2021 for each of the following Done, तो ये हमारे पास subscription है, पहली बात है सारे में हमने subscription करनी हैं और सारे cases में आपको क्या करना है, इसको किसमें show करना होगा, income and expenditure account में, as you know कि income and expenditure account में नाम तो income and expenditure बोला जाता है, लेकिन हम start इसको कोहां से करते हैं, expenditure, फिर आप amount लिखते हो, फिर आप income लिखके, फिर दुबारा से amount लिखते हो, तो हम बात करने जा रहे हैं, in every case, subscription ही, तो जो subscription है यहां पे, आपको वो कहां पे डालनी है, on income side, और यहीं पे inner column में आपने सारी क्या करते हैं, अपनी calculation and outer column में हम answer लिखते हैं, डन, तो चलिए शुरू करते हैं, तो ये रहा हमार income and expenditure account और income side पे सबसे पहले हम क्या लिख लेंगे, subscription, ठीक है, तो जो भी हमारा case होगा, हम वो clear करते जाएंगे, तो पहले हम first case जो है, वो read out कर लेते हैं, क्या कह रही हैं, subscription collected during the year 31st March 2021, ठीक है, ये ending period है, तो ये receipt and payment account की हमें amount दे रखे हैं, कि इतनी हमें receive करिया है, subscription in area for the year ended, तो ये area का मतलब यहाँ पे क्या है, outstanding, ये क्या है, end की है, subscription received in advance for the year ended 31st March 2021, मतलब ये next year की है, not of this year, तो जो भी हमारी इस साल की income नहीं होती है, उसको हम minus कर देते हैं, और outstanding इसी साल की है, at the end, वो आपने formula में भी करा हुआ है, concept भी हमने समझा रखा है, अपनी last video में, subscription के related जो video हमारी 9 था थी, उसमें, तो वहाँ पे आपने plus कर देना है, done, तो बस simply 6000 प्लस हो जाएंगे, 5000 माइनस हो जाएंगे, तो कैसे आपको fill करना, मैं एक सम आपको fill करके निखा देती हूँ, बाकी हम इसको quickly करेंगे के plus क्या होना है, माइनस क्या होना है, ठीक है, तो यह दिखिए, आप यहाँ पे अपनी subscription के part को लिखेंगे कि कितनी हमारी क्या है, subscription है, subscription हमें दे रखी थी, सम में, 2,50,000, इसमें add कर देंगे outstanding end की, वो कितनी है, आपके पास 6,000, और less कर देंगे आप advance, वो भी end कर, तो यह 5,000 आ जाएगा, तो it means बाहर आपका calculate करके 251,000 आ जाएगा, तो इस तरह आपको income and expenditure account बना कर, वहाँ पे आपको show करके आना है, this is the extract, extract क्या होता है कि हम यहाँ पूरा समनी कर दें, जस्ट उसको बता रहे हैं कि case-wide क्या है, तो यह case 1 था, इसी तरह से हम सारे cases discuss करने जा रहे हैं, बत्रा जे मैं आपको ऐसे नहीं कि बना कर बताऊंगे, वो हमें बोहर टाइम लग जाएगा, तो हम क्या करेंगे कि वहीं पे discuss कर रहे हैं, तो यह आपके पास second हो गया, subscription collected during the year, again 49,000 जो यह दे रखा है हमें, यह recipient payment account का है, subscription for the year ended 31st March, ठीक है, for the year ended, collected in the previous year, 31st March 2020, पिछले साल में collect किया था, लेकिन यह है इस साल का, तो income and expenditure account हमेशा deal करता है current year के साथ, तो यह 3000 हम क्या करने वाले हैं, plus subscription unpaid for the year ended 31st March 2021, ठीक है, तो यह भी हमारे पास unpaid है, बट है किसकी 2021 की, तो हम इसको भी अपने पास क्या करतेंगे, add कर देंगे, तो यहाँ पे 3000 और 2000 जो है, आप plus कर देंगे 49,000 हमें, तो हमारे पास सब कुछ वैसा ही है, ऐसे ही यहाँ पे आप एक performer बनाएंगे, और उसमें यह amounts जो हैं, वो fill करतेंगे, ठीक है, तो हम क्या करते हैं इसको, यह बहुत आपका length ही हो जाएगा नहीं ही तो, 49,000, plus क्या करतेंगे, आप इसमें 3, plus क्या करतेंगे, 2,000 करके, आपके पास जो answer है, वो रहेगा यहाँ पे, 54,000 आउटर कॉलम है, यह कौन सा केस किया है, हमने 2nd, Now, move to the third case, ठीक है, third case, third case में कहा रहे है, subscription received कितनी है, बच्चा, 25,000, subscription outstanding in the beginning of the year ended, 31st March 2021, तो यह outstanding beginning की दे रखी है, beginning की जो outstanding थी, वो हमने formula में minus करी थी, subscription not yet collected for the year ended, 31st March 2021, तो यह end की outstanding है, यह क्या हो जाएगा, आपके पास plus होगा, तो 3000 minus हो जें जा रहा है, और 5000 हमारे पास plus हो जा रहा है, 25,000 में, ठीक है, तो यहाँ पे 25,000 recipient payment account ही हो गई, और इस में से 3000 minus plus 5000 कर देंगे formula के according, और यह answer 27,000 आपके पास आजाएगा, ड़न, चलिए, four sum देखते हैं, subscription received during the year ended, 31st March 2021, 80,000 है जी, subscription outstanding in the beginning of the year 31st March 2021, तो outstanding in the beginning, याद है न जी, क्या करना है इसका, इसको आप minus करते हैं के 5000 तो, subscription not yet collected for the year ended, 31st March 2021, यह end की हो गई, तो यह plus हो जाएगे, subscription received in advance for the year ended, 31st March 2020, 2022, तो यह advance वाला case है, और last वाला case है, तो यह आपके पास जाने वाला है, minus में, done, तो यह बस इसी तरह से कैसे कर देंगे इसका, अब हम कौन सा पार्ट कर रहे हैं, fourth one कर रहे हैं, तो 80,000 है हमारा recipient payment, जिसमें से हमने 5000 minus करना है, plus करना है, 8,000 और minus करना है, 2000, ठीक है, यह इस साल का नहीं था, तो करकर आके, आपके पास आजाएगा, 81,000, तो एक केस रह गया, हमारा fifth, देखें क्या कहता है, fifth case, fifth case कह रहा है, जी आपको, subscription received during the year ended 90,000 है, subscription outstanding at the end of the year 31st March 2020, अब धिहां से देखिए राचे, यहां पे, end बोला गया है 2020, it means यह क्या होगा, beginning of current year, तो outstanding in the beginning को आप क्या करते होते थे, minus, done, subscription received in advance on 31st March 2020, अब यह again, 31st March 2020, मतलब beginning, advance किसकी है, beginning की, तो यह 3000 आपके होने वाले हैं, plus, subscription received in advance on 31st March 2021, जो आपको 2021 की है, तो यह क्या हो जाएगी है, आपके पास, minus, not yet collected for the year, ended 31st March 2021, तो यह last की होगी, तो यह 6000 आप क्या करतेंगे, plus करतेंगे, ठीक है, तो यह हम question देखते हैं, कैसे लिखेंगे, 90,000, minus इसमें से क्या करना है, 5, plus करने हैं जी, 3000, फिर इसमें से आपको minus करने है, 4, plus करेंगे, 6, देखें, 6 और 3, 9,000, 5 और 4 भी 9,000, तो 9,000 इप्लस हो रहे हैं, 9,000 इप्लस हो रहे हैं, 9,000 इप्लस हो रहे हैं, it means 90,000 will be your answer, done, तो यह मेरा 24th सम था, तो यह सम करके, आपको एक पॉइंट समझ में आगया, कि किस तरह से year को redound करते हैं, और यह सबसे ही easy सम था, अब हम move करते हैं, 21 सम ते, चीक है, तो यहां पे 2021 आपने last year लेना है, ठीक है, तो यहां पे पहले बात बोल रखी है, कि सबस्क्रिप्शन इन एरियर, on 31st March 2020, कितनी है जी, 500, सबस्क्रिप्शन रसीवड इन अडवास, यह 31st March जानल, it means 1420, ठीक है, 1420 इस beginning of the year, सबसे ज़रूरी बात है, इसी में ही बच्चे क्या हो जाते हैं, हमारे confused हो जाते हैं, कि हम क्या करें, सबस्क्रिप्शन रसीवड इन अडवास, on 31st March 2020, for the year ended 31st March 2021, तो हम दें 2021 की बुक्स बना रही हैं न, तो यह कितनी हैं आपके पास, रसीवड इन अडवास, किस में मिल गई थी, 20 में मिल गई थी, किस एर के 2021, तो यह है तो 2021 की न, 1100 आपके पास, तो यह रसीवड इन अडवास वाली बाग कर दे हैं, यह भी 1, 4, 20, beginning of frontier, तो यह अडवास वाली बाग कर दे हैं, अडवास भी किस में होता है, प्लस में होता है, टोटल सब्स्क्रिप्शन रसीवड दूरिं दा यह एर अंड़िए, 31st March 2021 is this, this is your recipient payment, अकाउंट की फिकर है, अब यह पॉइंट बड़े ध्यान से पढ़ना, इसी में ही सारी प्रिप्श है, यह 400 इसमें इंक्ल्यूड है, 31st March 2020 के, और जो यह हमें दे रखा था, सब्स्क्रिप्शन इन एरियर, यह फिर क्या था जी, 2020, यह थे एरियर, और यह 400 रसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में पढ़े है, ठीक है, इस पॉइंट को जो बच्चा समझ जाएगा, उसका आदा सब्स्क्रिप्शन के डाउस क्लियर रोगी, आपके पास 500 तो ऐसे हैं, जो क्या थे, दियू थे, कबके दियू थे वो 20 के, लास्ट येर थे, और उसमें से, रसीव्ड कितने हुए हमें, 400, पॉइंट को देखिए, ये लास्ट येर या प्रीविएस येर जिसको बोलते हैं, कि 2020 के आपके 500 यू थे, जो फर्स पॉइंट में लिखा हुआ था, 400 जो रसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट की अमाउंट दे रखी है, उसमें लिख रखा है, तो इन दोनों में क्या चीज हम एंट्यूट करेंगे, क्या एक्स्क्ल्यूट करेंगे, इसी पे ही सारा कोश्चन बेस है, जब भी आपके पास ऐसा कोश्चन आता है, यहाँ पे आपको देखो, यह क्या दे दिया गया है, अकाउंट की देदी गया है, और इसमें यह बताया गया है, यह यहाँ पे भी 2020 की लास्ट की बाद कर रहे हैं, और यहाँ पे भी 2020 लास्ट की बाद कर रहे हैं, फिर last में लिख रहे है subscription outstanding for the year ended ये last वाले outstanding क्या है ये subscription outstanding end है तो वो हमेशा plus होता है तो मैं बात कर रहे हूं C point की है हम बात कर रहे हैं एक C point की और A point का इसको चार बारी बच्चा पढ़ना जुरूर तभी ये confusion एक बारी clear हो गई तो आपके subscription के सम ऐसे निकलेंगे तो हमने यहाँ पे जब भी ऐसा point लिख है पहले मैं C की बात कर रहे हूं 35-400 जो आपके पास लिखा हुआ है अगर ऐसा कुछ आता है तो पहले आप अपने rough note में आप imaginary A क्या बना लिया करिए आपके receipt and payment account कैसे होगा outer में आपको दी जाती है जो चीज received हुई है इतने पैसे हमें received हुए है फिर हम यहाँ पे लिखेंगे अपने year कोन कोन से उसने बात कर रखेंगे एंड के year लिखेंगे यह यह दे रखेंगे फिर हम बात करेंगे के due और paid यह ऐसा प्रफोर्मा आपने rough में बनाना है अपने आपको सुझाने के लिए तो 20 के due कितने थे first point में लिखा हुआ था यह लिखा हुआ था A point में 500 पे कितने हुए C point में लिखा हुआ था हुआ रसिप्टेंट पेमेंट पेड हुआ पेड बाइदा कस्टमर रसीवड बाइदा एंप्यों 2021 की कोई information नहीं दे रखी और उसमें 22 की information दे रखी है हमें 1200 यहाँ पे और 23 की information दे रखी है सीखने अब हमने बनाना income and expenditure account income and expenditure account is always related with the current year तो जो यह भाई जो इतनी सारी चीज़े मेरे को सजा कर दे रखी है यह सारी 2021 जो मेरा current year 21 से belong नहीं करती है और जो यह due की बात कर रखी थी 500 इसको भूल जाओ भाया यह जो है वो बात ही खतम हो गई मेरा 400 इसमें include है तो मैं इसी को deduct करूंगी यह 500 रुपया तो अभी कुछ भी नहीं करना यह जब बड़े समाएंगे फिर समझ में करना है कि हमने यह 500 पात एक्च्वल में करना है ठीक है तो यहां पे हमारे पास जो deduction चले अब ध्यान से सुन्यों 35400 यह जो 400 जी बैठे हैं 1200 जी बैठे हैं और हमारे 300 जी बैठे हैं इन सभी को हम कहेंगे आप चले जाईए अभी हमें आप नहीं चाहिए हम income and expenditure account में बैठे हैं और income and expenditure account हमारा 21 का है हम 21 से बात करते हैं हमें 20, 22, 23 से सब कुछ लेना देना नहीं ठीक है तो जब आप यह सारा कुछ deduct कर दो के तो आपके पास यह 21 की amount आजाएगी जो actual में 21 से relate करेगी तो सम कैसे करना है आपने आपने income and expenditure account के यह किस साइट पे लिखना है बच्चा income साइट पे लिखना है जो कोहां पे होती है income साइट आपकी credit साइट पे होती है subscription आएगी कौन सी subscription आएगी 35400 की इसमें से आपने यह सारा 400 1200 और 300 को आपने first of all less कर देना है ठीक है जी तो कैसे less करेंगे हाँ c कैसे less करेंगे आपने इसमें से 400 1200 और 300 जो इस साल के career cut लिख रखे थे कि यह 20 की amount है जी यह 20 किसकी है आपके पास 2 की amount है और यह 23 की रवास है लेस करेंगे आपने proper wording वहां से देख के लिख लेनी है कि क्या क्या amount क्या वर्डिंग उसका रखी है तो यहां तक clear चली अब चलिए मेरा देखिए A point मैंने clear कर दिया C point clear कर दिया अब मेरे पास बचता क्या है मेरे पास बचता है B point subscription received in advance 1420 advance in the beginning 1100 तो यह आप क्या करने वाले हो 1100 भी point हम add कर देंगे 1100 क्या हो जाएंगे add advance beginning फिर उसके बाद सम क्या बोलता है अब मेरा कौन सा point A clear B clear C clear now D point subscription outstanding end किया जी 400 ठीक है तो 400 आपकी end की add outstanding end 400 यह सारी आप calculations कर देना और आपके पास जो है answer जो है वो आजाएगे तो answer आपके पास आ रहा है 35,000 done hope कर रहे हूं कि यह वाला सम आपको अच्छी त्रीके से आ क्या होगा because इस सम में बहुत सारे हमारे concept जो है वो आ रहे हैं तो अब हम move करते हैं हमारे next sum की दरफ 22 sum ठीक है तो 22nd sum देखें क्या क्या है how are the falling item of subscription shown in the income and expenditure account for the year ended 31st March 2021 इसको mind में चू रखना है क्योंकि this is my current year and the balance sheet very good sum इसमें आपको बहुत कुछ बोल रखा है balance sheet बोल रखी है previous year की 2020 है na previous year की and current year तो यह जो opening balance sheet जिसको हम word बोलते हैं closing balance sheet वो दोनों बनानी है एक आपको क्या बनाना है income and expenditure account बनाना है इस sum में हमें वो जो last one account due and paid 500 and 400 वो concept बढ़ी अच्छी दरख्या से clear हो जाएगा तो यह sum बहुत ही अच्छा डाला गया है तो यहां देखें क्या लिख रखा है subscription received during the year this is a receipt and payment account फिर बोल रहे है subscription outstanding on 31st March 2020 तो हमारा यह beginning भी कह सकते हैं देखिए beginning outstanding beginning outstanding है तो यह हमारा clear cut क्या हो जाएगा beginning outstanding को हम क्या करते होते हैं जी minus अभी पूरा sum नहीं हुआ फिर कह रहे है subscription received in advance ठीक है received in advance यह फिर beginning की आ रही है जी plus advance की बात कर रहे है फिर बात कर रहे है के advance at the end at the end minus subscription outstanding on 31st March 2021 outstanding end की बात कर रहे है plus now the main point and the very important point this one including 12,500 for the year ended 31st March 2020 कहां पर इस जो आपको यह 37500 दे रखा है ना last का यह बाला this amount इस में कह रहे हैं कि यह 12,500 जो है ना वो clear cut यह जो मेरा amount बड़ा है 3,7,500 जो मैंने plus करने के लिए बोला है तो simply आप इसको क्या कर देंगे minus कर देंगे 12,500 ठीक है तो यह आपके पास क्या हो जाएगा जी minus हो जाएंगे तो उस amount को हम deal करेंगे अब यह क्यों माइनस हुए वो मैंने आपको समझा दिया कि हम पिछले साल को entertain नहीं करते हैं income and expenditure account party में किस-किस को invite करते है current year वालों को ठीक है जो latest होते हैं जो उसके साथ के होते हैं ठीक है तो आप सिर्फ 12 वालों को ही क्या करोगे आप income and expenditure account हो तो आपकी अगर party थ्रोऊ रही है तो आप सिर्फ 12 वालों को ओई बुलाओगे 11th वालों को भी नहीं बुलाओगे become first वालों को भी नहीं बुलाओगे तो आप 12th हो आप income and expenditure account हो और आप कोगे नहीं भाई मैं तो 12th की पार्टी दे रहा हूं तो सिरफ मैं 12th कोई बुलाओंगा income and expenditure account भी यहीं बोलता है कि मैं सिरफ frontier को बुलाओंगा तो यह कहता कि भाई दू तो पुराना हो चुका है 12,500 तू पुराना हो गए घर बैठ मैं 25,000 के साथ खुश हूँ एक बात समझ में आगे अब एक point फिर अर रहा है वो क्या अर रहा है जो हमने पहले डिसकस करा था देखो यह जो 30,000 हैं यह 30,000 में दो amount है यह देखो 31st March 2020 यह भी 31st March 2020 इस में 12,500 जो हैं वो रसीवड नहीं हुए है या फिर आप ऐसे कर लेजिए कि 30,000 आपके due थे लेकिस actual में pay कितने हुए 17,500 वो कैसे 30,000 माइनस 12,500 बच कितने गए 17,500 तो हमने last 21st में सीखा था कि यह 17,500 को मैं डिल करूंगी किस में income and expenditure account में जो मेरा यह रहा रसीट वाला तो जब आपको माइनस करने का turn आएगा तो 17,500 को आप दिल करोगे 12,500 को दिल नहीं करोगे तो मैंने दो पॉइंट यहां पर clear करें है एक हमने यह 37,500 वाला point clear करा है कि इसमें जो 12,500 प्रिएस यह के थे तो वो में को include income and expenditure account में नहीं करने भईया तो मैंने वो deduct कर दिया 25,000 वान मोर तिंग यहां पर ओन लिख रख रहा है ना ओन लिख रख रहा है ना तो यहां पर जो यह outstanding था यह अच्छा चलिए एक point मेरा रह गया वो मैं आपको पहले clear करती हूँ लास्ट वीडियो में कर रहा हुआ है शायद वो मैंने एक wording लिखी आती है for the year ended बहुत ज्यादा important point है as on whatever 31st March और यह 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 वर्डिंग लिखी आती है for the year ended it is only related with current year जब यह वर्डिंग लिखी आती है as on 31st outstanding, advance, whatever ठीक है तो उसमें previous year plus current year भी include होता है क्या wording लिखी आएगी as on जब for the year तो सिर्फ current year अब देखिए wording पे चलिए wording मैं अगर यहाँ पे देखूं subscription outstanding on 31st March मतलब as on 31st March तो यह जो 30,000 यहाँ पे लिख रखे हैं तो यह दोनों का combination है 12,500 एंड 17,500 बट मेरा income and expenditure अकाउंट को होन है जी 12th class 12th class क्या कहती है कि मैंने सिर्फ 12th class को बाटी दे रही है तो 12th class कोन सी है 17,500 डन तो यहाँ पे सिर्फ 17,500 को ही आप entertain करेंगे तो तीन चीज़े बनानी थी अभी मैं सिर्फ income and expenditure अकाउंट की बाट करेंगे तो चलिए income and expenditure अकाउंट देख लेते हैं कि हमारा उसमें कैसे deal करेंगे तो income and expenditure अकाउंट में हमने बनाना है एक हमारा income and expenditure अकाउंट फिर हम बात करेंगे यहाँ मैं सिर्फ राजे क्या बना रही हूँ? इंकम साइट बना रही हूँ, expenditure साइट नहीं बना रही हूँ तो subscription, subscription हमारी थी 35,000, sorry 35,000, yes, 358,500 ठीक है तो इसमें आप अब सारे जो भी आपके पास है less outstanding कर देंगे beginning की, अब यहाँ पे हमने भरना है 17,500 मैंने पीछे clear कर दिया आपको कैसे हैं फिर इसके बाद आप क्या लिखोगे, advance आई है हमारे पास beginning की, 12, 22,500 फिर आप क्या लिखोगे, less करोगे, advance, end की और वो आपके पास है 13,500 फिर उसके बाद add करेंगे हम outstanding end और वो भी amount specially designed करी गई है 25,000 जो 12 की party के रिए है, समझाया था आपको तो यह सारा कुछ आप दिली करेंगे और यहाँ पे मेरे पास answer income and expenditure अकाउंट का जाएगा 3,75,000 दन अब हमारे पास आती है ओपनिंग बैलेंस शीट थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ग्रेट ठीक है यह हमने परफॉर्मा बना लिया अपनी ओपनिंग बैलेंस शीट का आप कोशिन की तरफ चलते हैं तो कोशिन में देखे प्रीवियस येर का क्या क्या दे रखा है प्रीवियस येर का एक तो यह सब्स्रिप्शन आउस्टेंडिंग दे रखी है आपको 2020 के साथ रिलेट करती है और एक यह सब्स्रिप्शन अडवांस दे रखी है जो आपके पास 2020 से रिलेट करती है कुछ औ और दे रखा है तो अब हमने यह आउस्टेंडिंग है 30,000 की और 22,500 जो है अड़्वांस तो आपके पास यह रहा क्लोजिंग तो सब्सक्रिप्शन बताएंगे जरा यह अड़्वांस के साइड पर आती है लाबलेटी साइड पर सब्सक्रिप्शन आउस्टेंडिंग आती है एसर टाइप तो आपके पास आप जस्ट सिंप्ली यह फिल्कर देंगे यह तो रही इजी बार ठीक है इसमें कोई भी दिक्कत नहीं थी कि नोट डाउन टलिया इरेस कर देन सो रट इसी प्रफॉर्मा में चैंड अब इसी प्रफॉर्मा में हम अपनी क्लोजिंग बैलें शेट बना रहे ठीक है राजी है तो यह हमारे पास क्या हो जाएगा 21 जाएगा, चलिए अब देखते हैं 21 की क्या है, अब 21 देखें यहाँ नीचे दे रखा है, आपको यह आउस्टेंट, 37,500 एक यह अमाउंट दे रखी है, और 21 से रिलेट जो है, एक यह दे रखी है, 13,500 यह तो बड़ी असार है, 13,500 एडवांस है, यह लिजए हम अडवांस अपनी यहाँ देते हैं, अब जो यह आउस्टेंडिंग है ना, यह आउस्टेंडिंग दो पार्ट में जाएगी, कैसे दो पार्ट में जाएगी, आउस्टेंडिंग ओफ 20, ठीक है, कैसे आपको लिखना कैसे है, सब्सक्रिप्शन आउस्टेंडिंग, 2020 की कितनी थी, 20, 21 की कितनी थी, और आउटर कॉलर में आप डालते हैंगे, तो यह कॉंबिनेशन था, 12,500 और 25, ठीक है, तो यह बाहर आजएगा, 37,500, तो यह जो 12,500 हमने पिछले साल का आगे carry-on balance sheet में करते हैं, that's why यह हमारे पास आया, तो यह 37,500 है, यह क्या हो गई, आपकी closing balance sheet, extract है, पूरी balance sheet नही बनाई न, ठीक है, तो यह था, मेरा question number 22, now, question number 23, question number 23, जो कह रहा है, last year लेना है, 31st March 2021, from the calling information, prepare subscription account, अब भाई, इसमें subscription account बोल लिया, हमने तो अभी तक format form में करा है, account तो बनाया नहीं है, अचले, यह कोई बात नहीं है, हम इसको बना करने हैं, अब आपको account बनाना भी आ जाएगा, अब जो, उन्होंने बोला है, हमें विसी प्रें करना बगता है, subscription in area, आपको last year का दे रखा है, current year का दे रखा है, advance last year का दे रखा है, current year का, यहाँ पर देखिए बड़ा मज़ेदार लूप बनने वाली है, कैसे, इस home में भी आप बना सकते हैं, subscription in area, last का subscription in area क्या होता है, बताईए, तो यह beginning का है, beginning का subscription in area क्या होता है, minus जी, end का क्या होता है, plus होता है, subscription यह क्या होता है, plus होता है, यह क्या होता है, minus, look, minus, plus, plus, minus, done, अब फिर वही बंगा बढ़िया जी तो यहाँ पे 6000 of area from the previous year दे रखा है तो यह 6000 किसमे से हमारा दील होते है 6000 जो area from the previous year है तो area previous year का है तो यहाँ पे यह लिखा हुआ है आपका 20,000 का है तो यह 20,000 का area कितना है 6000 बढ़ यहाँ पे आपको कितना दे रखा है 20,000 ठीक है और यहाँ पे 18,000 है अब यह जो 6000 है यहाँ से भी deduct होने वाला है और deduct यहाँ से भी होने वाला है यह आपके पास कितना हो जाएगा यहाँ पे 18,000 है और यहाँ पे कितना है आपके पास 20,000 है तो 6000 की amount है तो it means यह कितना हो जाएगा 12,000 और यह कितना हो जाएगा 14,000 fundamental मैंने आपको clear करती है ठीक है तो यहाँ पे एक निया point आया है subscription area of the previous year return of कितना आया है 4000 तो यह जो 4000 आया है इसका क्या कितना है अगर तो देखो आप format form में बना ले जैसे हम बनाते आ रहे हैं तब तो आप यही वाला format करोड़े क्या करने वाले हो 210,000 तो आपके पास minus हो रहे है 14,000 फिर प्लस हो रहे हैं आपके 12,000 प्लस हो रहे हैं 13,000 और minus हो जाएंगे 11,000 फिक है और यह जो last के 4000 written off completely हो रहे हैं यह प्लस कर दोगे और आपके पास जो है वो अंसर जो है वो आजाएगा 240,000 फिर बट बट अगर आप इसको किस फॉर्म में बनाएंगे अकाउंट फॉर्म में है क्योंकि यहां पे वर्ड जो है ना यहां पे आपको फॉर्दा इयर एंडट लिख रखा है उपर फॉर्दा क्या लिख रखा है इयर एंडट लिख रखा है तो उसमें आप देखे कैसे बनाएंगे आपको क्या करना है एक क्या बनाना यहां पे सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाना है ठीक है तो यहां पे आती है टू सब्सक्रिप्शन आउस्टेंडिंग बाई सब्सक्रिप्शन आउस्टेंडिंग यह होती है एंडट की यह होती है बेग में ठीक है यहां पे आप लिखते हो बाई सब्सक्रिप्शन आडवांस तो यह होती है बेगनी यहां पे लिखते हो टू सब्सक्रिप्शन आडवांस जो लिखी जाती है एंडट तो देखें आउस्टेंडिंग एससट होती है न तो एससट का डैपिट साइड होता है अडवांस ऐसे एक format दिया जाता है और यहां पे आप लिखते हैं by bank account यह जो bank account होता है ना इसमें आप डालते हैं रिस्ट एंड पेइमेंट ही फिकर यहां पे by subscription return बस और यहां पे two income and expenditure account this is going to be your balancing quicker अब अब प्लस तू में हो तो मैंने आपको परफोर्मा दे दिया है जस्ट आपको इसको क्या करना है filling करोगे और यहां पे आपका answer जो है तो मैं इसके लिए आपको यह मैं filling छोड़ रही हूं आप लोगों के लिए और hope करती हूं कि आप यह sum को quickly cover up करके में को comment box में जुरूर बताएंगे कि आपका answer आया या नहीं done तो इतनी महनत मैंने आपके साथ करी है सारे sums clear करें हैं यह sum मैंने actually comment box में आया कि आप यह sum कब करवाएंगे तो मेरे को यह मैंने introduce करा वीडियो में otherwise मैंने यह include नहीं करना था क्यूंकि हम यह अपनी coaching center पे ही teach करते हैं जो sum रह जाते हैं तो हमने आपके लिए specially यह video बनाया तो यह sum solve करके प्लीज आप हमें comment box में चुरूर बताइए कि answer आपका आ रहा है या नहीं और आपको हमारी coaching पसंद आ रही है या नहीं तो next video में हम आपके साथ मिलेंगे और हम share करने जा रहे हैं as a creation in case of fund based accounting क्या रहता है और उसके ही साथ के हम practical sum जो हैं वो clear करेंगे तो अगर आप नहीं हैं तो kindly subscribe करिए हमारे channel को और रहने हैं तो अपने दोस्तों के साथ share और please comment करके जूरूर बताइए कि आपको हमारे videos कैसे लगते हैं Thank you